दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियोस फॉलो करते हैं तो दिसंबर महीने में हमने Nifty का 15000 का टारगेट प्राइस दिया था 2021 के लिए, और यह टारगेट प्राइस फरवरी के फर्स्ट वीक में ही अचीव हो गया है, जहां Nifty ने पिछले दो महीनों में 15% से ज़्यादा तक की रैली की। अब हम हमारा टारगेट प्राइस रिवाइज करेंगे, क्योंकि जो करंट Nifty का ब्रेकआउट है वो इतना अच्छा है कि आने वाले दिनों में markets में और तेज़ी भी आ सकती है। टेक्निकली अगर आप देखें तो Nifty ने एक राइजिंग ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट दिया है। ये ट्रेंड लाइन अगर आप देखें तो 2008 से अगर आप ड्रॉ करें ये ट्रेंड लाइन को, तो पिछले 12 साल की जो मूवमेंट थी उसमें markets ने अभी फाइनली ब्रेकआउट एक दिया है 13,700 लेवल्स के ऊपर, जो कि क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि आगे जाके यह बुल रन और भी कंटिन्यू रह सकता है। अगर आप डेरिवेटिव डेटा पॉइंट्स देखें तो एफ आई एस का जो लॉन्ग शॉर्ट रेशियो है वो भी करीबन 2x के करीबन चल रहा है, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि उनकी बुलिश पोजीशंस markets में ज़्यादा है as compare to bearish positions. अगर आप पुट कॉल रेशियो को भी फॉलो करें तो पुट कॉल रेशियो भी करीबन 1.5x के आसपास ही होवर कर रहा है, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि ओवरऑल पोजीशनिंग है मार्केट की वो in the favour of bulls ही है। अगर आप Nifty फ्यूचर्स की पोजीशनिंग को देखें तो Nifty फ्यूचर्स में current open interest since the start of the February series करीबन 20% से राइज हुआ है और इंडेक्स नियरली 10% से राइज हुआ है। क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि बिल्टअप लॉन्ग पोजीशंस के साइड ही हो रहा है। अगर आप रिट्रेसमेंट्स को फॉलो करें तो रिट्रेसमेंट्स लेवल पर 15,400 एक मार्जिनल रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा Nifty के लिए, जहां Nifty 161.8% रिट्रेसमेंट्स को टेस्ट करेगा प्रीवियस जो Covid का फॉल आया था उसको पूरा कंसीडर करके, तो वहां से मार्जिनल एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। बट ओवरऑल अगर आप स्ट्रक्चर देखें तो हमने हिस्टोरिकली देखा है कि जब जब मार्केट 161.8% रिट्रेसमेंट्स के ऊपर जाता है तब मार्केट 200% रिट्रेसमेंट्स तक भी जा सकता है। तो इसका मतलब यह रहेगा कि आने वाले दिनों में markets अगर 200% रिट्रेसमेंट्स टेस्ट करते हैं तो टारगेट प्राइस 16,000 के ऊपर आ सकता है। तो हमारी Nifty पे बाय ऑन डिप्स स्ट्रेटजी ही रहेगी, जो स्ट्रेटजी हम पिछले छः महीनों से अपना रहे हैं। अगर आप Nifty का सपोर्ट देखें तो 13,500 का जो सपोर्ट है वो काफ़ी क्रूशियल सपोर्ट है। जब तक Nifty 13,500 के सपोर्ट को होल्ड करेगा तब तक हमारा अनुमान है कि ये बुल मार्केट कंटिन्यू ही रहेगा और markets higher top higher bottom chart structure में ही रहेंगे। हमारा यही एडवाइस रहेगा कि आप बाय ऑन डिप्स स्ट्रेटजी अपना सकते हैं Nifty में, और इवेंचुअल टारगेट Nifty का 16,000 रुपीज़ के ऊपर रहेगा 2021 में।